शत्रू की शक्ती का आपके दुश्मन की शक्ती का पून रूप से बिनास करने वाला एक शक्ती शाली और चम्तकारी टोट का मैं आपको बताने जा रहा हूँ यह उपाय करकर देखें आपके शत्रू की रातों की नीद को हराम कर देगा और 24 गंटे में ही यह आपके सामने रजल्ट हाजर कर देगा जो भी आपका कोई दुश्मन है उसकी शक्ती का पूर्ण रूप से अंत करने के लिए माता काली, बाबा भैरवनाथ और माता मसानी मेलडी जी का नाम लेकर आपका जो भी कोई शक्त्रू है उसकी शक्ती का पूर्ण रूप से भक्त जनों बिनास होगा साधना और समाधान चैनल देख रहे सभी भक्त जनों को जाय माता की तो भक्त जनों आज मैं आपको चैनल के मादम से शक्त्रू की शक्ती का आपके दुश्मन की शक्ती का पूर्ण रूप से बिनास करने वाला एक शक्ती शाली और चम्तकारी टोटका मैं आपको बताने जा रहा हूँ और इस टोटके के लिए आपने किसी मंतर का विजाब नहीं करना और ना ही आपने कोई वड़ा अनुष्ठान करना है और ना ही आपने इस टोटके को करने के लिए किसी तमत्रक जा किसी सादक के पाह जाना है आप खुद ही इस टोटके की विदी को अपना सकते हैं अगर आप अपने शत्रू से परेशान है अगर आपका जो भी कोई शत्रू है अगर वह आपको विनावजा से परेशान कर रहा है आपकी जो भी आपका इल्म है जा फिर आपका घर है जा फिर आपका सरीर है अगर वह उसको बांद रहा है किसी बंदन में अगर आपका शत्रू आपको ले रहा है और आप पूर्न रूप से तूट चुके हैं तब आप इस विदी का ये उपाए करकर देखें और ये जो उपाए है आपके शत्रू की रातों की नीन को हराम कर देगा इतना शक्ती शाली और चम्तकारी ये उपाए है और 24 गंटे में ही ये आपके सामने रजल्ट हाजर कर देगा अगर आप इस विदी का जहे उपाई करेंगे जैसे जहे मैं आपको बताने जा रहा हूं लेकन ये विदी बताने से पहले आप सभी वक्त जनों से नवेदन है कि अगर आप इस चैनल के उपर नए आए हैं तो किर्पया आप चैनल को सबस्क्राइब कर ले तांके जो भी इस चैनल के उपर वीडियो है आप उसको भी देख पाएं और जो नई वीडियो हम इस चैनल के उपर डालते हैं उसके लिए वक्त जनों आप आउल घंटी का वटन दवाएं तांके उसकी नोटिपकेशन आप सबको सबसे पहले मिल्क पाएं और इसके इलावा भग्त जनों अगर आप किसी घर की समस्या के बारे में मेरे से पूछना चाहते हैं तो आप जो वटस अप का नंबर देख रहे हैं स्क्रीन के उपर तो इसके उपर आप अपॉइंटमेंट बोकिंग करवा सकते हैं उसके वाद नित्याही सुबा नौ वज़े से लेकर बारा पीम तक मैं आपके सवालों के जवाव दूँगा मैं ही आपके साथ बात करूँगा जो भी आपके घर की कोई समस्या है उसका मैं निवार्न करने की कोशिश करूँगा भग्जनों पून रूफ से विनास करने के लिए जो भी आपका कोई दुश्मन है उसकी शक्ति का पूर्ण रूप से अंत करने के लिए अब मैं आपको जे शक्ति शाली और चम्तकारी ये उपाई बताने जा रहा हूं जिसका रिजल्ट आपको चन घंटों में ही मिल जाएगा तो इसके लिए भग्तजनों आपने लेने हैं साथ सावुत नेमबू और एक आपने बलैक कलर का दागा लेना है और इसके साथ आपने एक सुई लेनी है इन नेमबू की माला बनाने के लिए और एक आपको चाहिए काजल की डिब्बी तो आपने जह जो निम्बू हैं जह सारी समागरी आपने शनी वार वाले दिन आपने घर में इसको लेकर आना है और उसके वाद वक्त जनों जह जो साथ निम्बू हैं इसको आपने इस धागे में परो लेना है इस सुई की मदद से और उसके वाद भक जनों एक एक टीका आपने जो अंगूठे के साथ ये उंगली होती है इसके साथ आपने माता काली, बाबा भैरवनात और माता मसानी मेलडी जी का नाम लेकर एक एक टीका लगाते रहना है एक एक निम्बू के उपर और जो भी आपका कोई शत्रू है अगर आप अपने शत्रू का नाम जानते हैं तब तो आप उसका नाम लें अगर आप नाम नहीं भी जानते तब आपने माता काली, बाबा भैरवनात और मसानी मेलडी जी का ध्यान धर्थते होए उनसे आपने अरदास करनी है वेंती करनी है कि जो भी हमारा कोई शत्रू है आप उसका पूर्ण रूफ से बिनास करें और उसकी जो भी कोई बुरी शक्ती है उसका आप पूर्ण रूफ से निवार्न करें इस उपाए से भक्त जो भी आपके घर में कोई नेगटव अरजा है उसका भी निवार्न हो जाएगा और जो कोई बुरी वादा आपके घर पर वार के उपर लगी हुई है उसका भी निवार्न हो जाएगा और कोई नजर टोटका अगर आपके घर पर वार के उपर आपके सरीर के उपर जा आपके कारोवार के उपर लगा हुआ है तो उसका भी भक्तजनों निवारन हो जाएगा तो इस विदी के अनुसार आपने निम्बूं की माला त्यार करने के बाद एक एक टीका काजल का लगाने के बाद भक्तजनों जे जो साथ निम्बू हैं इनको पूरे घर में से आप बार लें एक एक बार लेकिन किसी व्यक्ति के उपर से आपने इसका उतारा नहीं करना क्योंकि भक्तजनों जे जो उपाय है शत्त रूब नाशक आपके दुश्मन का पूर्न रूप से बिनास करने के लिए और उसके वाद शनी वार वाले दिन भक्तजनों हरात तरी के समय जब पूर्न रूप से सूर्या अस्त हो जाए अंधेरी रात हो जाए और इस उपाय को करते हुए भक्तजनों आपने ध्यान रखना है कि आपको कोई देखे ना, तो आपने यह जो साथ निम्बूऊं की माला है किसी काटे वाले पेड के ओपर आपने इसको टांक देना है कोई भी काटों वाला पेड हो तो उसके ओपर आपने यह माला डाल कर घर में आजाना है तो भक्त जनों आप एक वार इस विदी का जहे उपाय करकर देखें तो आपका जो दुश्मन है पूर्ण रूप से गड़ गड़ाने लगेगा आपकी वह शर्न में आ सकता है और पूर्ण रूप से आपका जो भी कोई शक्त्रू है उसकी शक्ती का पूर्ण रूप से वक्त जनों बिनास होगा अगर इसी विदी के अनुसार आप जे उपाय करेंगे जैसे जैसे जे वक्त जनों मैंने आपको जे बताया है तो वक्त जनों अगर आपको जे वीडियो बढ़ी है लेगी इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें फिर मिलते हैं एक नई अप्रेट के साथ तब तक जाए माता काली जाए बाबाब है रवनात